Hello my dear students, welcome to the IMB education. आज के इस वीडियो में हम कर रहे हैं Electrochemistry के NEET प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन 1988 से लेकर neet 2022 तक के जो है वो क्वेश्चन हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस कर रहे हैं। और ये जो है इस वीडियो का पार्ट टू है। इससे पहले हम पार्ट वन अपलोड कर चुके हैं जहां पर हमने केवल 32 क्वेश्चन जो है उनको डिस्कस किया था। अब हम 32 से आगे जो है वो क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। क्योंकि वीडियो काफ़ी लॉन्ग हो रही थी और यहाँ पर क्योंकि न्यूमेरिकल पार्ट बहुत ज़्यादा है तो उसको समझाने में, एक्सप्लेन करने में वीडियो बहुत लॉन्ग हो रही थी, इसलिए इसका सेकंड पार्ट जो हमने बनाया है। तो हम जो है आज स्टार्ट करने वाले हैं थर्टी थ्री क्वेश्चन से, और साथ के साथ जो हम ncert के पेज नंबर भी बताते हैं कि कहाँ से जो है वो किस पेज नंबर से ये टॉपिक आ चुका है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर इससे आपने पहले वाले चैप्टर्स या इससे पहले वाला पार्ट आपने नहीं देखा है तो आप वो देख सकते हो, आपको चैनल पर प्लेलिस्ट के अंदर सेक्शन मिल जाएगा जहां पर इससे पहले वाला पार्ट जो है वो अपलोड किया हुआ है। तो हमारा जो टॉपिक है वो यहाँ से स्टार्ट होता है, कंडक्टेंस ऑफ इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन, और क्वेश्चन नंबर है थर्टी थ्री। इससे पहले वाला पार्ट हम करवा चुके हैं और इससे पहले वाले क्लास इलेवंथ भी कंप्लीट हो चुके हैं, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री भी कंप्लीट हो चुकी है, उन सभी चैप्टर के भी हम जो है वो अपलोड कर चुके हैं। और अगर आप इसको बहुत ज़्यादा देख देर बाद देख रहे हो इस वीडियो को तो शायद हमने सभी चैप्टर भी कंप्लीट करवा चुके होंगे। Okay, following limiting molar conductivities are given. ये लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटीज दी है, X M H two S O four की एक्स दी है और X M K two S O four की वाई दी है, M C S three C O K की जेड दी है, और यहाँ पर जो है एक्स एम यहाँ पे पूछा है सी एस थ्री ओ का यहाँ पर क्या होगा, मतलब इनके बीच में रिलेशन पूछा है इनडायरेक्टली। तो देखिए ncert का पेज नंबर 83 पे कोलरस लॉ जो है वो आपको मिल जाएगा, ये सब कुछ वहीं से पूछा गया है। अब सिंपल सिंपल क्या है, आपको मैं सिंपल लैंग्वेज के अंदर समझाऊं तो इन्होंने ये कहा है कि ये हमारे पास में तीन अलग अलग जो है वो मॉलिक्यूल्स हैं। इन तीन अलग अलग मॉलिक्यूल्स को हम किस तरह से रखें कि हमारे पास में C S three C O O H मिले। इस टाइप से अगर आपको ये समझ में आ गया तो ये बहुत ही आसान तरीका होता है इस टाइप के क्वेश्चन को करने का। अब देखिए यहाँ पर हमें क्या चाहिए, देखिए C S three C O O H चाहिए, तो C S three C O O यहाँ पर है, बट यहाँ पर हमारे पास में के है, हमें के नहीं चाहिए, इसके स्थान पे क्या चाहिए, एच चाहिए। तो इसका मतलब ये तो हमें चाहिए ही चाहिए। अगर इसके अंदर हम ऐड कर दें एच, मतलब C H three O C O O K के अंदर से हम के को माइनस कर दें और इसकी जगह प्लस जो है वो एच ले आए तो हमें C H three C O O H मिल जाएगा। बिल्कुल सही है, हाँ जी। अब यहाँ पर देखिए एच टू एस ओ फोर में से हम हाइड्रोजन ले सकते हैं और के टू एस ओ फोर में से हम क्या निकाल सकते हैं, के टू निकाल सकते हैं। ये चीज समझ में आ गई। अब यहाँ पर देखिए हमें तो केवल एक हाइड्रोजन चाहिए ना, बट यहाँ पर कितने हैं, दो हैं, और यहाँ पर हमें रिमूव कितने को करना है, केवल एक को करना है, और यहाँ पर कितने हैं, दो हैं। इसका मतलब क्या है, इसमें से अगर हम हाफ ले, हाफ को ऐड कर ले और हाफ को ही रिमूव कर ले तो हमें क्या मिल जाएगा, C H three C O O H मिल जाएगा। ये बहुत ही एक सिंपल सा वे है इस टाइप के क्वेश्चन को करने का। तो यहाँ पर देखिए क्या होगा, अगर हमें C H three C O O H चाहिए तो उसमें हम क्या करते हैं, C H three C O O के जो है यहाँ पर इसको एज इट इज रखते हैं, इसके अंदर जो है वो एच टू एस ओ फोर। अब एच टू एस ओ फोर में दो हाइड्रोजन है, बट इसका क्या कर लेते हैं, हाफ को ऐड कर लेते हैं, माइनस में क्या कर लेते हैं, के टू एस ओ फोर कर लेते हैं। बट यहाँ पर दो के टू हमें कितना चाहिए, केवल एक ही को हटाना है, तो इसका भी हाफ कर लेते हैं। तो अब होगा क्या, देखिए सिंपल सिंपल ऐसा करते हैं, यहाँ पर इस जो x है इसको x by two okay Z में प्लस कर लेते हैं, क्योंकि z वाला तो होगा, z में प्लस x बाई टू कर लेते हैं और माइनस क्या कर लेते हैं, y बाई टू कर लेते हैं। तो हमें यहाँ पर C S three C O H मिल जाएगा। हाँ जी, अब इस टाइप का क्या होगा, देखिए z plus x minus y by two भी इसको इस टाइप से लिख सकते हैं। हाँ जी, तो यहाँ पर ये देखेंगे कहाँ पर है, z plus x minus y by two, क्या और कोई इस टाइप है, यहाँ पे टू जेड नहीं होगा, यहाँ पर सिंपल नहीं है, यहाँ पे सिंपल नहीं है, तो इस टाइप का यहाँ पर हमारे आंसर मिल रहा है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। ncert का पेज नंबर 83 कॉलरस लो, ncert पेज नंबर 83। ओके, चलिए नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो वो 34 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 34 में क्या बोला गया, the molar conductivity of 0.5 mole per decimetre cube solution of AgNO3 with electrolytic conductivity of 5.76 into 10 के power minus three S C M square C M at 298 kelvin is. तो यहाँ पर हमसे मोलर कंडक्टिविटी पूछा गया है। अब ये मोलर कंडक्टिविटी वाला जो है ये कहाँ पर मिलेगा, ये हमें ncert का पेज नंबर जो है वो 79 एंड 80 पर मिलेगा, इनका रिलेशन क्लियर है, कहाँ पर मिलेगा, ncert पेज नंबर 79 एंड 78। इस टाइप के एग्जाम्पल जो है वो 3.4 एंड 3.5 जो एग्जाम्पल ncert के, वहां पर भी मोलर कंडक्टिविटी को निकालने का जो है वो फॉर्मूला दिया हुआ है और वहां पे क्वेश्चन भी पूछा गया है। तो यहाँ पे देखिए मोलर कंडक्टिविटी को डेल्टा एम को अगर हमें निकालना है तो यहाँ पर सिंपल क्या कर देते हैं, जो हमारा मोलर कांस्टेंट है, ओके, मोलर कांस्टेंट को मल्टीप्लाई बाय 1000 और डिवाइड बाय क्या कर देते हैं, मोलरिटी कर देते हैं, तो हमारे सामने जो वो मोलर कंडक्टिविटी आ जाएगी। अब यहाँ पर देखिए क्या दिखा है, विद इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टिविटी ऑफ, यहाँ पर ये दिया हुआ है हमारे पास में मोलर कांस्टेंट के हमारे पास में दिया हुआ है, मोलर जो है मोलरिटी हमारे पास में दिया हुआ है 0.5 मोल, और यहाँ पर हमारे पास में टेम्परेचर का कोई रोल भी नहीं है, और यहाँ पे इंटू वन थाउजेंड करना है। तो सिंपल क्या करना है, केवल डायरेक्ट जो है वो वैल्यू पुट करनी है। तो यहाँ पे 5.76 इंटू टेन की power minus three multiply by one thousand ये करेंगे तो यहाँ पर ये डायरेक्ट ही कट हो जाएगा, इससे इससे कट जाएगा, और यहाँ पर क्या होगा 0.5 जो इसको डिवाइड कर लेंगे, तो 0.5 कितना है वन बाई टू, तो इसका 5.7 को लगभग मल्टीप्लाई डबल करेंगे तो ये आएगा हमारे पास में 11.5। अब 11.5 कहाँ पे आ रहा है, 11.5 यहाँ पर आ रहा है, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। फिर बता रहा हूँ ncert से ही सब कुछ पूछा गया है। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो वो 35 देख लेते हैं।
ओके भाई, क्वेश्चन नंबर 35 बोला गया at 25 degree Celsius molar conductance of 0.1 molar aqueous solution, 0.1 molar aqueous solution दिया है of ammonium hydroxide is 9.54 ohm centimetre square per mole. At an infinite dilution its molar conductance इतना हो जाता है। The degree of ionization of ammonium hydroxide at the same concentration and temperature, यानी सेम कंसंट्रेशन एंड टेम्परेचर पर हमसे क्या पूछा है, डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन पूछा है। डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन पूछा है यानी हमसे अल्फा पूछा है। एनसीईआरटी का पेज नंबर 83 एंड 84 कहां से पूछा है, एनसीईआरटी पेज नंबर 83 एंड 84, वहां पर फॉर्मूला दिया हुआ है। अब देखिए यहाँ पे क्या करना है, कुछ नहीं करना है, बहुत ही आसान सा है। यहाँ पर हमसे क्या पूछा है, डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन, जिसको हम अल्फा से करते हैं। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, जो मोलर कंडक्टिविटी है एट कंसंट्रेशन सी, यानी कोई भी एक कंसंट्रेशन दी हुई है वहां पर डिवाइड बाय मोलर जो है कंडक्टिविटी किस पे होगी, एट इनफाइनाइट सॉल्यूशन, जो इनफाइनाइट सॉल्यूशन जो होगा वहां पर हमें देखना है। तो इनफाइनाइट डाइल्यूशन अपॉन में कंसंट्रेशन। तो यहाँ पे ध्यान से देखिए, यहाँ पर इन्होंने बोला है molar conductance of 0.1 molar aqueous solution of ammonium. तो यहाँ पर ये एक कंसंट्रेशन पे जो इसकी कंडक्टिविटी है वो कितनी दी हुई है, 9.54 दी हुई है, यानी 9.54 जो है वो 0.1 एट कंसंट्रेशन जो भी सी है 0.1 वाली, उसके ऊपर हमें मोलर कंडक्टिविटी दे दी है। ओके, एंड इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे भी हमें दे दी है, एंड एट इनफाइनाइट डाइल्यूशन कितनी दे दी है, 283 दे दी है। तो सिंपल सिंपल क्या करेंगे, हम अल्फा निकाल लेंगे। अल्फा के लिए क्या करना पड़ेगा, जो हमारी molar conductivity at concentration C दी हुई है और हमारी इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे दी हुई है उसको हम सिंपल कर लेंगे। अब जब इसको इससे डिवाइड करेंगे तो ये हमारे पास में आएगा 0.04008, इस टाइप का आएगा। अब देखिए 0.004 तो हमारे अल्फा है, बट हमसे परसेंटेज में पूछा है, ऑप्शन किस में पूछा है, परसेंटेज में। तो मल्टीप्लाई पे क्या कर देंगे, hundred point zero four zero zero eight को मल्टीप्लाई कर देंगे जब 100 से, तो यहाँ पर ये कट जाएगा और ये आएगा 4.008। तो 4.008% वाला ये हमारा आंसर आ जाएगा। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। बहुत आसान सा क्वेश्चन था। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो है वो 36 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 36 देखिए, limiting molar conductivity of NH4OH। NH4OH में हमें निकालना है। देखिए यहाँ पर सिंपल सिंपल है, NH4OH बनाना है हमें। हम NH4OH किस किस से मिला सकते हैं, NH4Cl में हम NaCl ऐड कर देते हैं और NaOH को रिमूव कर देते हैं, फिर NaOH को जो है उसमें NaCl में ऐड कर देते हैं, NH4Cl को हाँ जो है रिमूव कर देते हैं, इन दोनों को ऐड करते हैं, फिर इसको रिमूव करते हैं। देखिए सिंपल सिंपल, देखिए ध्यान से हमें क्या बनाना है, NH4OH बनाना है। तो सबसे पहले हम NH4 देख लेते हैं। तो NH4Cl तो यहाँ पर है, NH4OH यहाँ पे है और NH4Cl है। अब देखिए अगर NH4OH ऑलरेडी बना हुआ है उसके अंदर हम कुछ ऐड करेंगे ये तो क्या बात होगी, क्या बात होगी इस टाइप की, तो यहाँ पे कोई बात ही नहीं होगी। अगर NH4 हमें बनाना और उसी को हम ले रहे हैं तो उसमें कुछ और ऐड करें तो ये तो हमारी कोई बात नहीं हुई, ये तो गलती हो गया। NH4Cl हो सकता है, NH4Cl हो सकता है, और NaOH में तो हम जो है यहाँ पे NH4 है ही नहीं, तो ये भी नहीं होगा। अब देखिए यहाँ पर NH4Cl यहाँ पर दोनों में है। अब इसके अंदर NH4Cl है, इसका मतलब हमें Cl को यहाँ पे हटाना है और OH को लाना है। तो यहाँ पे देखिए OH को लाना है, अब Cl को नहीं लाना है, Cl में Cl ऐड नहीं करेंगे, OH को यहाँ पे लाना है। तो ये OH को हम यहाँ पे ले आएंगे और ये Cl जो है वो Na के साथ में रिमूव करके NaCl में रिमूव कर देंगे, तो क्या ऐसा हो सकता है, हो सकता है। तो ये हमारे आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन डी बनेगा। बिल्कुल सिंपल सिंपल सा लॉजिक लगा के इसको कर देना। ncert का पेज नंबर 83 कोलरस लॉ के अकॉर्डिंग यहाँ पे ये क्वेश्चन पूछा गया है। ओके, चलिए भाई नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 37। अब आपको सेम बता दूं, इसी टाइप का सेम क्वेश्चन जो है वो neet 2021 में हम डिस्कस करेंगे। इसी टाइप का सेम क्वेश्चन कब वहां पे डिस्कस करेंगे, 2021 में। अब देखिए molar conductivity at infinite dilution of NaCl, HCl, CH3OONa R, और यहाँ पर क्या पूछा गया, CH3COOH के लिए पूछा गया। अब ध्यान से देखिए भैया, CH3COOH कैसे आ सकता है, यहाँ पर देखिए सिंपल सिंपल सा देखिए, ये वाली चीज़ तो हम ले लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्या कर लेते हैं, CH3COONA ले लेते हैं। अब इसमें से Na रिमूव करना है और HCl को ऐड करना है, तो प्लस क्या कर लेते हैं, HCl, रिमूव क्या करना है, NaCl। यहाँ से Cl निकल जाएगा, यहाँ से Na निकल जाएगा, तो दोनों NaCl यहाँ से निकल गए और H यहाँ पे ऐड हो जाएगा। तो सिंपल सिंपल क्या करना है, इनकी मोलर कंडक्टिविटी है वो एज इट इज लिख लेनी है। अब CH3 का कितना है, 91 है, प्लस में HCl का कितना है, ये है 425 है अप्रोक्सीमेटली मान रहे हैं, और यहाँ पर जो NaCl है उसका कितना है, माइनस में 126 है, 426 कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये 426 में से चला जाएगा तो ये 300 बच जाएगा, ये 391 के अप्रोक्सीमेटली हमारा आंसर आना चाहिए। कितना आना चाहिए, 391 के अप्रोक्सीमेटली हमारा इसका आंसर आना चाहिए। बट ऑप्शन देख लेते हैं हमारे पास में कितने हैं, 420, 120, 290, 390, तो 391 के आसपास आ रहा तो हमारा आंसर यहाँ पे क्या बनेगा, ऑप्शन डी बनेगा। 2012 में, 1997 में और neet 2021 में सेम इसी टाइप का क्वेश्चन जो वो पूछ लिया है, आगे हम डिस्कस भी करेंगे, याद रख लेना। ओके चलिए नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 38 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 38 में क्या पूछा गया, an increase in equivalent conductance of a strong electrolyte with dilution is mainly due to, यानी एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है। अब स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट क्या होते हैं, जो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होगा वो कंप्लीटली आयोनाइज्ड हो जाएगा, कोई कोई भी कंसंट्रेशन हो वहां पे क्या हो जाएगा, कंप्लीटली आयोनाइज्ड हो जाएगा। इसका मतलब क्या है, उसके अंदर जितने भी आयंस है वो सारे के सारे ब्रेकडाउन हो जाएंगे। अब यहां पर देखिए क्या लिखा गया, an increase in equivalent conductance of a strong electrolyte with dilution, अगर उसको हम डाइल्यूट कर रहे हैं मेनली ड्यू टू, तो क्या होगा वहां पे, increase in ionic mobility of ions, 100% ionization of electrolyte at normal dilution, increase in both number of ions and ionic mobility, and increase in number of ions. अब देखिए स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, अगर वीक इलेक्ट्रोलाइट होता तो वो बार बार क्या होता, ब्रेकडाउन होता, बट यहाँ पर क्या है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, एक ही बार में जो है वो ब्रेकडाउन हो चुका है, तो नंबर ऑफ आयन एक बार में जितने बनने थे बन गए, बार बार इंक्रीज नहीं होंगे, नंबर ऑफ आयन तो इंक्रीज नहीं होंगे।
क्लियर है, 100% आयोनाइजेशन हो जाएगा, बिल्कुल सही है। एट नॉर्मल डाइल्यूशन, अगर उसमें बार बार अगर हम डाइल्यूशन बढ़ाएंगे तभी यहाँ पर ये 100% डाइल्यूशन हो जाएगा। अब उसके बाद में हमसे क्या पूछा है, यहाँ पर पूछा है कि इंक्रीज इन इक्विवेलेंट कंडक्टेंस कैसे होगी। तो देखिए इसी वजह से होगी क्योंकि वहाँ पे जैसे जैसे डाइल्यूशन बढ़ाएंगे उसका एरिया बढ़ता जाएगा। अगर एरिया बढ़ता जाएगा, स्पेस बढ़ता जाएगा, तो वहाँ पे आयोनिक मोबिलिटी है वो भी क्या हो जाएगी, बढ़ती जाएगी। तो वहाँ पे जो आयोनिक मोबिलिटी है वो क्या होती जाएगी, इंक्रीज हो जाती जाएगी। इसी वजह से उसकी इक्विवेलेंट कंडक्टेंस जो है वो भी इंक्रीज होगी। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। ncert का पेज नंबर 81 पे ये मेंशन किया हुआ है। ओके चलिए नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो वो 39 देख रहे हैं भाई। अब क्वेश्चन नंबर क्या देख रहे हैं, 39। क्वेश्चन नंबर 39 में बोला गया which of the following expression correctly represent the equivalent conductance at infinite dilution बोला गया। ये काफी इंपॉर्टेंट है। यहां पर क्या बोला गया, इनफाइनाइट डाइल्यूशन बोला गया। तो यहां पर देखिए आगे क्या बोला गया, A L two S O four three given that A L plus three and A naught sorry alpha naught S O four two minus are the equivalent conductance and infinite dilution of the represent ion. तो ये कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो यहाँ पर सिंपल सिंपल रिप्रेजेंट करेंगे। यहाँ पर कोई भी उससे पहले जो है वो नंबर नहीं आएगा, उसके नंबर ऑफ आयंस जो होते हैं वो नहीं आएगा, डायरेक्टली रिप्रेजेंट करेंगे। तो यहाँ पर A X plus B Y जो होता है उसी टाइप से डायरेक्टली रिप्रेजेंट करेंगे। तो यहाँ पर ये डायरेक्टली इसमें जो है वो आगे कोई भी वैल्यू नहीं आएगी, इसको कोई भी मल्टीप्लिकेशन नहीं होगा, डायरेक्टली इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे इस टाइप से हम लिखेंगे। तो इसी टाइप से इन दोनों को ऐड कर देंगे तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। क्लियर हो गया। ओके नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो है वो देख लेते हैं 40। क्वेश्चन नंबर 40 आ चुका है भाई हमारे सामने। क्वेश्चन नंबर 40 में बोला गया था equivalent conductance of M by thirty two solution of a weak monobasic acid. यहां पर इक्विवेलेंट कंडक्शन दिया कितना, 8 mho centimetre square and infinite dilution पे दिया कितना, 400। द डिसोसिएशन कांस्टेंट पूछा है। इसमें अब भी कुछ रहता है क्या, कुछ रहता है हमसे क्या पूछा है यहां पर। सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, अल्फा निकालेंगे। अल्फा निकालने के बाद में हमें यहाँ पे क्या निकालना है, यहाँ पर क्या पूछा है, डिसोसिएशन कांस्टेंट पूछा है। तो सिंपल सिंपल सा देखिए यहां पर हम क्या करेंगे, डिसोसिएशन कांस्टेंट क्या होता है, K is equal to C alpha square. क्या होता है, सी अल्फा स्क्वायर। सी दे दिया है, हाँ जी, अल्फा निकालना है, हाँ जी। तो अब अल्फा निकालने के लिए डायरेक्टली क्या करेंगे, देखो अल्फा निकालने के लिए हमने बताया था कि यहाँ पर क्या होगा, जो molar conductivity at concentration C कितनी है 8, इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे कितनी है ये, तो एट बाई फोर्टी कर देंगे तो हमारा अल्फा आ जाएगा, हाँ जी, और सी हमें दिया हुआ है, बिल्कुल सही है। तो अल्फा के लिए हम क्या निकालते हैं, एट बाई फोर हंड्रेड, तो ये फोर वन टू, तो ये टू बाई हंड्रेड आ गया, हाँ या ना, तो टू बाई हंड्रेड आ गया। तो अब यहाँ पर ये तो हमारा क्या आ गया, एट कितना आ गया, ये अल्फा आ गया। अब बट हमें के निकालना है, हमसे पूछा गया डिसोसिएशन कॉन्स्टेंट, तो ये क्या होता है, सी अल्फा स्क्वायर होता है। अब यहाँ पर देखिए सी कितना है, ये है वन बाय थर्टी टू, ये हमारे हम सामने दिया हुआ है वन बाय थर्टी टू, और अल्फा स्क्वायर कितना हो गया, टू अपॉन में हंड्रेड मल्टीप्लाई बाय टू अपॉन में हंड्रेड।
इस सारे को सॉल्यूशन कर लीजिए। जब इस सब की सॉल्यूशन करेंगे तो हमारे सामने जो वैल्यू निकल कर आएगी वो कितनी आएगी, 1.25 इंटू टेन की पावर माइनस फाइव जो है वो वैल्यू निकल कर आएगी। तो आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन डी आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो 41 है, डायरेक्ट कोलरस लॉ पूछा गया। कोलरस लॉ एनसीईआरटी के पेज नंबर 83 पे दिया हुआ है। ये बोल रहे हैं कि कोलरस लॉ जो है वो क्या बताता है। ऑप्शन दिए गए अलग अलग देखते हैं। सबसे पहले बोल रहे हैं that at infinite dilution each ion makes definite contribution to conductance of an electrolyte whatever be the nature of the other ion of the electrolyte। यानी इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे जो हर एक आयन होता है वो अपना कंट्रीब्यूशन करता है, उसको ये नहीं पता है कि दूसरा आयन जो है उसका नेचर कैसा है, उससे उसको कोई मतलब नहीं होता, ये बोला है। Second, infinite dilution each ion makes definite contribution to equivalent conductance of an electrolyte whatever be the nature of the other ion of the electrolyte। यहाँ पर क्या बोल रहा है इन्होंने, देखिए थोड़ा सा चेंज किया, मेक डेफिनेट कंट्रीब्यूशन टू, यहाँ पर बोला कंडक्टेंस ऑफ एन इलेक्ट्रोलाइट, यहाँ पे क्या बोला इक्विवेलेंट कंडक्टेंस, यहाँ पर equivalent conductance of an electrolyte लिया और यहाँ पे सिंपल कंडक्टेंस, तो इक्विवेलेंट कंडक्टेंस जो है वो कोलरस लॉ के अंदर नहीं आता। नेक्स्ट है finite dilution each ion make definite contribution to the equivalent conductance of an, यहाँ पे ये नहीं आएगा। At infinite dilution each ion make definite contribution to equivalent conductance of an electrolyte depend on the nature, यहाँ पे ये कह रहा है कि नेचर पे डिपेंड होता है। तो यहाँ पर क्या आएगा, इसका जो करेक्ट आंसर है एनसीईआरटी के पेज नंबर 83 के अकॉर्डिंग वो हमारे सामने ये वाला है कि इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे हर एक आयन जो होता है वो डेफिनेट कंट्रीब्यूशन करता है कंडक्टेंस के अंदर, चाहे नेचर अदर आयन का कुछ भी हो। तो आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन ए बनेगा। ओके भाई, नेक्स्ट हमारे सामने क्वेश्चन नंबर जो वो 42 है, क्वेश्चन नंबर 42 देख लेते हैं। Equivalent conductance of Ba2 plus and Cl minus, यहाँ पर ये 127 एंड 76 दिया हुआ है रिस्पेक्टिवली। इक्विवेलेंट कंडक्टेंस पूछा है यहाँ पर एट इनफाइनाइट डाइल्यूशन, क्या पूछा है, इक्विवेलेंट कंडक्टेंस पूछा है। तो इक्विवेलेंट कंडक्टेंस जब निकालना होता है तो यहाँ पर क्या करते हैं हम, सिंपल देखिए, इनफाइनाइट पे जब हमें निकालना होता है इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे, तो हम वन अपॉन में एन प्लस जितना भी चार्ज है प्लस माइनस वाला अपॉन में उसकी कंडक्टेंस प्लस में वन अपॉन में उसमें जितना भी चार्ज है एंड उसकी कंडक्टेंस। तो यहाँ पर देखते हैं प्लस की और माइनस की, यहाँ पे कैथोड की और एनोड इस टाइप से ले रहे हैं, प्लस चार्ज और माइनस चार्ज। तो प्लस चार्ज कितना है, टू है, माइनस चार्ज कितना है, वन है। तो वन बाय टू इंटू ये इसका बी ए प्लस टू का कितना है, वन ट्वेंटी सेवन, प्लस में वन अपॉन में वन कितना है, सेवेंटी सिक्स। तो इसको हाफ कर लेंगे तो यहाँ पर ये हमारे सामने आएगा कितना, सिक्सटी थ्री पॉइंट फाइव प्लस में सेवेंटी सिक्स, इसको ऐड कर लेते हैं तो ये सारा कितना निकल कर आएगा, वन थर्टी नाइन। तो यहाँ पर हमारा आंसर आ जाएगा वन थर्टी नाइन आ जाएगा इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे। तो आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन ए, क्योंकि इक्विवेलेंट कंडक्टेंस पूछा है ना, इक्विवेलेंट कंडक्टेंस से पूछा है तो वहां पे जितना चार्ज होगा उसको डिवाइड करेंगे तभी तो उसका इक्विवेलेंट कंडक्टेंस आएगा। तो हमारा आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन ए बनेगा। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो 43 देख लेते हैं। अब हम चलते हैं किसमें, क्वेश्चन नंबर 43। क्वेश्चन नंबर 43 में क्या पूछा गया, देखिए The specific conductance of a 0.1 normality KCl solution at 23 degree Celsius, ये इसका जो है वो कंडक्टेंस दिया हुआ specific conductance. The resistance of cell conductance the solution at the same temperature was found to be, यहाँ पे रेजिस्टेंस दिया 55 ओम। द सेल कांस्टेंट पूछा है, यहाँ पर क्या पूछा है, सेल कांस्टेंट पूछा है। एनसीईआरटी का पेज नंबर 78 सेल कांस्टेंट को लिखा हुआ है वहां पे जी स्टार से, G star is equal to K into R. R क्या यहाँ पे रेजिस्टेंस, क्या के यहाँ पे क्या है मोलर कंडक्टेंस। मोलर कंडक्टेंस हमारे सामने बिल्कुल दी हुई है कितनी, 0.012, रेजिस्टेंस दिया हुआ है 55। तो डायरेक्टली एनसीईआरटी के पेज नंबर 78 के अकॉर्डिंग इन दोनों का क्या करना है, केवल मल्टीप्लीकेशन करना है। किस किस का, 0.012 मल्टीप्लाई बाय 55। इसका जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा 0.66। तो यहाँ पर हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी 0.66। क्लियर हो गया? ओके, नेक्स्ट हमारे सामने क्वेश्चन नंबर जो है वो है 44। क्वेश्चन नंबर 44 में क्या पूछा गया, on heating one end of piece of a metal the other end become hot because of. जब हम किसी भी मेटल को हीट करते हैं तो उसका अदर एंड जो होता है वो भी हीट हो जाता है, ऐसा क्यों होता है? Energised electron moving to the other end, minor perturbation in the energy of atoms, resistance of the metal या फिर mobility of atoms in the metal. तो यहाँ पर क्या होता है, जो एनर्जाइज जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो अदर एंड की तरफ मूव करने लगते हैं, उसकी वजह से जो अदर एंड होता है वो भी क्या हो जाता है, हॉट हो जाता है। तो आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन ए बनेगा। क्लियर हो गया। तो अब हमारे सामने जो है ये वाला टॉपिक कंप्लीट होता है। नेक्स्ट हम चलते हैं इलेक्ट्रोलाइटिक सेल्स एंड इलेक्ट्रोलाइसिस। तो यहां पर हमारे सामने है electrolytic cell and electrolysis NEET 2020 का क्वेश्चन। ओके भाई, इस टाइप के क्वेश्चन पहले भी पूछे जा चुके हैं, वो भी हम बात करेंगे, आगे आएंगे इस टाइप के क्वेश्चन, तो याद रख लेना। Okay, on electrolysis of dilute sulphuric acid using platinum electrode the product obtained at anode will be. जब हम हम डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड जो उसको इलेक्ट्रोलाइसिस करते हैं, किसको यूज करते हुए, प्लेटिनम इलेक्ट्रोड को यूज करते हुए, तो हमें एनोड पर क्या ऑब्टेंड होगा, hydrogen gas, oxygen gas, H two S gas या फिर S O two gas. NCERT का पेज नंबर 87 लास्ट पैरा, कितना, एनसीईआरटी पेज नंबर 87 लास्ट पैरा को जब रीड करोगे वहां पे साफ साफ लिखा हुआ है कि जब हम इसको ब्रेक डाउन करते हैं, जब हम यहाँ पर डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड वाले करते हैं तो एनोड पे जो रिएक्शन होती है वो होती है एच टू ओ, और यहाँ पे किस में कन्वर्ट हो जाता है, O two plus four hydrogen ion में और प्लस फोर इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पे कौन सी गैस रिलीज हो रही है, ऑक्सीजन गैस रिलीज हो रही है। तो आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन बी बनेगा। एनसीईआरटी पेज नंबर 87 डायरेक्टली मेंशन है लास्ट पैरा के अंदर। क्लियर हो गया? ओके, चलिए नेक्स्ट हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 46 है। क्वेश्चन नंबर 46 में क्या बोला गया, the number of faradays required to produce 20 gram of calcium from molten CaCl2 atomic mass हमारा जो है कैल्शियम का दिया हुआ है 40 ग्राम। ncert का page number 86, ncert page number 86। अब देखिए हमें यहां पर क्या करना है, ये इसका आंसर आपको बता रहा हूं, वो टॉपिक जो वगैरह है वहां पे मिल जाएगा। अब हमें यहां पर क्या बोला गया, यहां पर हमें नंबर ऑफ फैराडे बताना है कि 20 ग्राम अगर कैल्शियम लिया है तो उसमें कितना होगा। सबसे पहले देखिए Ca2 plus, उसके अंदर अगर हम दो इलेक्ट्रॉन ऐड करते हैं तो हमारे सामने कैल्शियम बन जाता है। अब दो इलेक्ट्रॉन का मतलब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पर दो फैराडे, क्लियर हो गया। दो फैराडे जो होता है वहां पे कैल्शियम कितना बन रहा है, केवल वन मोल बन रहा है। यहाँ पे कितना बन रहा है, वन मोल बन रहा है। अब ध्यान से देखिए, एक मोल कब होता है, वेट अपॉन में मोलिकुलर वेट, आपको मोल वाला कंसेप्ट तो पता होगा। वेट अपॉन में मोलिकुलर वेट कितना होगा, मतलब 40 अपॉन में 40 is equal to one mole. Okay, तो यहां पर जो है वो 40 ग्राम में दो फेराडे लग रहे हैं। कितना, 40 ग्राम में दो फेराडे लग रहे हैं, तो 20 ग्राम में कितना लगेगा, 40 का हाफ हो गया 20, तो 2 फेराडे का हाफ हो जाएगा कितना, 1 फेराडे। तो हमारा कितना लगेगा, 1 लगेगा, 2 लगेगा, 3 लगेगा, 4 लगेगा, 1 फेराडे लगेगा। तो आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन ए आ जाएगा। बहुत आसानी से आ गया होगा, क्लियर हो गया होगा। ओके चलिए भाई नेक्स्ट हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 47 पे। क्वेश्चन नंबर 47 बोला गया, during the electrolysis of molten sodium chloride the time required to produce is 0.10 mole of chlorine gas using a current of 3 ampere. Okay, यहां पे क्या दिया गया, during the electrolysis of molten sodium chloride the time required to produce, यहां पर मोल दे दिया गया है, करंट दे दिया गया है और पूछ क्या लिया गया है, टाइम पूछ लिया गया है। बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन हो चुका है। अब देखिए यहां पर सोडियम क्लोराइड का इलेक्ट्रोलाइसिस होगा, यानी NaCl का इलेक्ट्रोलाइसिस होगा, तो दो सोडियम बनेंगे और Cl2 gas बनेगी। ये दिया था तो Cl2, तो यहाँ पे दो सोडियम लेना पड़ेगा। क्लियर हो गया, हाँ जी। अब ये ब्रेकडाउन इसी टाइप से होगा, टू एन ए प्लस और Cl2, ये चीज क्लियर होगी, हाँ जी। अब यहां पर देखिए Cl माइनस, हमें यहां पर क्या लेना पड़ेगा, देखिए मोल ऑफ क्लोरीन गैस दिया है ना इन्होंने केवल, तो time required to produce zero point of chlorine gas, यानी इतनी क्लोरीन गैस अगर हमें करनी है और करंट हमें दे दिया गया है। ncert में हमारे सामने पेज नंबर 86 पे एक फॉर्मूला दिया हुआ है, क्या, Q is equal to I T. क्या दिया हुआ है, Q is equal to I T. Q जो होना चाहिए वो किस में होना चाहिए, कूलम्स में होना चाहिए। आई जो होना चाहिए वो किस में होना चाहिए, एम्पियर में होना चाहिए। टी जो होना चाहिए वो किस में होना चाहिए, सेकंड्स में होना चाहिए। अब हमसे यहाँ पर क्या बोला गया, टाइम पूछा गया। हमारे पास एम्पियर करंट दे दिया गया। अब ये क्यू निकालना है। सबसे पहले अगर हम क्यू पता कर पाए यानी कितने कूलम्स चार्ज है, तो एम्पियर दे दिए गए और टाइम हम निकाल लेंगे। ये चीज हो गई, हाँ जी, क्लियर हो गया आप इतना, हाँ जी। अब यहां पर देखो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, क्लोरीन गैस होती है सी एल टू, ये तो पता ही है, क्लोरीन गैस पूछा तो साफ साफ सी एल टू आ गया भैया। अब यहाँ पर क्या होगा, जब मोल्टन स्टेट ब्रेकडाउन होगा तो टू सी एल टू जो होगा वो बनाएगी क्लोरीन गैस प्लस दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आ रहा है। दो इलेक्ट्रॉन का मतलब हो गया यहाँ पर दो फेराडे। कितना? दो फेराडे। कितना फेराडे? दो फेराडे। तो यहाँ पर क्लोरीन गैस के अंदर जो लग रहा है वो दो फेराडे लग रहा है। अब एनसीईआरटी में सेम जगह वहां पर दिया हुआ है कि एक फेराडे में कितना कूलम चार्ज होता है। एक फेराडे के अंदर जो कूलम चार्ज होता है होता है वो nine six five double zero zero coulomb होता है। कितना? Nine six five double zero zero coulomb होता है। अब दो कूलम के अंदर कितना हो गया, दो फेराडा के अंदर कितना हो गया, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे टू से, तो ये आ जाएगा हमारे पास में one nine three zero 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 triple zero इतना आ जाएगा। वन लाख नाइन्टी थ्री थाउजेंड जो है वो कूलम चार्ज आ गया हमारे पास में दो फेराडे के अंदर। बट देखिए क्लोरीन गैस यहाँ पर कितना है, एक मोल है। क्लोरीन गैस यहाँ पर कितने मोल है, एक मोल है, और हमसे कितने मोल निकलवा रहा है ये, पॉइंट वन। तो इसको मल्टीप्लाई कर देंगे पॉइंट वन, पॉइंट हंड्रेड है, जीरो जीरो जीरो, एक कम जीरो जाएगा, तो ये हो जाएगा नाइनटीन थ्री जीरो जीरो, यानी nineteen thousand three hundred coulomb charge निकाल लिया हमने। ये सब कुछ हमने इतना करके क्लोरीन गैस का चार्ज निकाला है। अब वो क्या is equal to I T वाला लगा दो, आई हमें दिया हुआ है, टाइम हमसे पूछा है क्या वो हमने निकाल लिया, दो फेराडे इतना मोल में ये सब कुछ। आई हम कितना दिया हुआ है थ्री, इसको डिवाइड कर दो थ्री से, तो ये आएगा हमारे पास में सिक्स फोर थ्री थ्री। अब ये टाइम जो आया वो किस में आया, सेकंड्स में आया। अब सेकंड्स में आए तो इसको मिनट में कन्वर्ट करेंगे तो ये अप्रॉक्सीमेटली वन जीरो सेवन मिनट्स होगा। अब one zero seven, one zero seven तो यहाँ पर एक ही है, वन वन जीरो के आसपास अगर हम लगाएंगे तो यहाँ पर ये लगा सकते हैं, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। क्लियर हो गया? ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो है वो एट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है, the number of electrons delivered at the cathode during electrolysis by a current of one ampere in sixty second. Charge on electron ये बता दिया गया भैया, कितना आसान हो सकता है। देखो करंट दे दिया क्या is equal to I T, हाँ या ना जी। अब यहाँ पर एक चीज देखना है, the number of electron delivered at the cathode during electrolysis of a current of one ampere दे दिया है, टाइम दे दिया है, तो क्या वो निकाल लेते हैं सबसे पहले। देखो एम्पियर कितना है वन, टाइम कितना है सिक्सटी सेकेंड सिक्सटी, तो क्या वो आ गया हमारे पास में कितना, ये आ गया सिक्सटी। अब यहाँ पर देखिए हमसे पूछा है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, अब ये काफी इंपॉर्टेंट है, क्या वो क्या है हमारे पास में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन आया है, बट यहाँ पर जो है इन्होंने बोल दिया चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन कितना होता है one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन, कितना होता है one point six into nineteen मार। तो चार्ज हमें बता दिया क्या वो हमारा तो कितना आया है सिक्सटी आया है, तो हमारे पास में जो है वो वन में कितना होगा, अगर वन में पूछें तो यहाँ पर सिक्सटी अपॉन में one point six zero into ten की पावर माइनस नाइनटीन, इसको डिवाइड कर लीजिए, ये लगभग आएगा Three point seven five into ten की पावर ट्वेंटी इलेक्ट्रॉन आएंगे। इतने चार्ज में कितने इलेक्ट्रॉन आएंगे, three point twenty seven into ten की पावर ट्वेंटी इलेक्ट्रॉन आएंगे। तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। NCERT के पेज नंबर 86 वाला जो फॉर्मूला है क्या is equal to I T, वही लगा है और वहीं से हमारे पास में N A is equal to number of electron करके हमने निकाला है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो वो 49 है। क्वेश्चन नंबर 49 में हमसे क्या बोला गया, When 0.1 mole MnO4 twice is oxidized, the quantity of electricity required to completely oxidize MnO4 to MnO4 is, is कितना आएगा? बहुत ही आसान है, सिंपल। देखिए यहाँ पर इन्होंने बोला है MnO4 2 कन्वर्ट हो रहा है किसमें, MnO4 1 में, मतलब यहाँ पे केवल एक इलेक्ट्रॉन जो है वो इधर ऐड कर देते हैं, तो यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन का मतलब हो गया 1 फेराडे। कितना, 1 फेराडे। अब 1 फेराडे में कितना कूलम होता है, 96500, बट ये कितना मोल है, ये 1 मोल है और हमसे पूछा कितना है, 0.1 मोल में, तो 1 मोल में तो हो गया 96500, बट 0.1 में पूछा तो इसको डिवाइड कर देंगे, ये आएगा 9650, तो हमारे पास में आ जाएगा 9650 कूलम, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। क्लियर हो गया? ओके, नेक्स्ट हम चलते हैं भैया क्वेश्चन नंबर 50 में। क्वेश्चन नंबर 50 आ चुका है हमारे सामने। देखिए the weight of the silver atomic weight दे दिया 10, displace by a quantity of electricity which displace 5600 mole millilitre of oxygen at STP. Okay, इन्होंने बोला कि एक क्वांटिटी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है वो 5600 मिलीलीटर ऑक्सीजन को डिस्प्लेस करती है, वही इलेक्ट्रिसिटी सिल्वर को कितना डिस्प्लेस कर पाएगी ये इन्होंने पूछा है। अब यहाँ पे लगेगा फेराडे का सेकंड लॉ। अब फेराडे का सेकंड लॉ क्या बोलता है, यानी जितनी इलेक्ट्रिसिटी इसको डिस्प्लेस करने में लगी है उतनी सेम इलेक्ट्रिसिटी जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी इक्विवेलेंट वेट के। यानी यहाँ पर सिंपल अगर हम डेफिनेशन बताएं तो वो होती है क्या कि one same amount of electricity is pass through the several electrolyte the substance deposit directly proportional to equivalent weight. अब यहाँ पर इन्होंने देखिए क्या बोला है, इन्होंने बोला है O2 बोला है, इन्होंने ऑक्सीजन बोला है, ऑक्सीजन गैस बोला है। अब ऑक्सीजन गैस बोला है बट यहाँ पे इन्होंने 5600 कुछ दिया भी हुआ है, तो इक्विवेलेंट वेट के अकॉर्डिंग निकालना ना। तो सबसे पहले हम क्या निकाल लेते हैं, इसके मोल निकाल लेते हैं। किसके मोल निकाल लेते हैं, ऑक्सीजन के। तो 5600 है और एक्चुअल में कितना होता है 22,400 0 0 0 0, ये आ गया वन बाई फोर मोल। कितना आ गया, वन बाई फोर मोल। यानी यहाँ पर जो इलेक्ट्रिसिटी है वो one by four mole oxygen को डिस्प्लेस कर रही है, बट यहाँ पर हमें इक्विवेलेंट वेट लेना पड़ेगा। यहाँ पर इसके मोल लेते हैं तो वेट अपॉन में मोलिकुलर वेट मोल इंटू कितना होगा यहाँ पर चार्ज, यहाँ पर केवल सिल्वर पे 1 चार्ज होगा, सिल्वर पे कितना चार्ज होगा 1 पे, इज इक्वल टू यहाँ पर जो हमारे पास में आ रहा है वो कितना होना चाहिए, मोल हो गया इसका कितना वन बाय फोर, और चार्ज ओ टू पे चार्ज कितना हो गया फोर, तो यहाँ पर ये फोर बाय फोर वन। तो यहाँ पर अब हमें पूछा है कि यहाँ पर कितना डिस्प्लेस होगा, तो जितना ये डिस्प्लेस हो रहा है इक्वल टू वन हो गया। अब वेट हमें दे दिया कितना, एटॉमिक वेट दे दिया कितना वन जीरो एट, तो यहाँ पर इसको वेट इज इक्वल टू ये इस इधर ले जाएंगे तो वन जीरो एट ही आएगा, तो मतलब वन मोल डिस्प्लेस होगा ये, तो वन जीरो एट आएगा, तो ये वन जीरो एट ये रहा वन जीरो एट, मतलब ये जो है वो one by four mole displace करवा रहे हैं इक्विवेलेंट वेट के अकॉर्डिंग, बट सिल्वर जो है वो केवल एक ही मोल डिस्प्लेस हो रही है उतनी इलेक्ट्रिसिटी में, ये one by four mole displace हो रही है, जबकि एजी जो है वो सिल्वर जो है वो केवल एक मोल डिस्प्लेस हो जाती है उतने टाइम में। तो यहाँ पर वन मोल निकालना है तो one zero eight by one zero eight होता है, तो वेट कितना हो गया वन जीरो एट, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। क्लियर हो गया। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो फिफ्टी वन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन है हमारे सामने। How many grams of cobalt metal will be deposited when a solution of cobalt two chloride is electrolyzed when a current of ten ampere one zero nine minute, और ये फेराडे और ये एटॉमिक वेट ये सब कुछ दे दिया गया। इस टाइप का क्वेश्चन आए ना, एक फॉर्मूला बता देता हूँ, आप याद रख लेना भैया। अगर हम इस टाइप का ये पूछा कि how many gram of weight वगैरह पूछा है, तो यहाँ पर डब्ल्यू या वेट यानी वेट जो होगा वो होगा आई, आई कौन सा हो गया करंट किस में एम्पियर में, इंटू टी टाइम, टाइम हो गया हमारे किसके अंदर सेकंड्स के अंदर, into equivalent weight, equivalent weight क्या होता है वेट अपॉन में चार्ज। क्लियर हो गया। अपॉन में क्या हो जाएगा नाइन सिक्स फाइव जीरो जीरो कर देना वन फेराडे। ये फॉर्मूला लगा लेना, लिख लेना कहीं अगर इस टाइप का क्वेश्चन आ रहा है तो इस टाइप के पूछे तो बस ये चीज़ क्लियर हो गई। ओके, अब हमें सब कुछ दिया, देखो करंट दिया है टेन एम्पियर, मिनट दी है, टाइम दिया है हमें वन जीरो नाइन मिनट, करंट दे दिया आई टेन एम्पियर, टाइम दे दिया वन जीरो नाइन मिनट, मिनट को सेकंड में कर ला तो इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे किससे सिक्सटी से। अब एटॉमिक वेट दे दिया, पर कोबाल्ट क्या है टू, तो इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा फिफ्टी नाइन बाई टू, क्यों, क्योंकि उसमें प्लस टू इलेक्ट्रॉन मिलेंगे तो दो चार्ज हो जाएगा, तो इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा fifty nine by two, equivalent weight आ गया। तो अब सारी वैल्यू पुट कर देते हैं, W is equal to I T equivalent upon में नाइन सिक्स फाइव जीरो जीरो। देखिए भैया आई कितना हो गया टेन, ये हो गया one zero nine into sixty, equivalent क्या हो गया फिफ्टी नाइन बाई टू, और ये क्या हो जाएगा नाइन सिक्स फाइव जीरो जीरो। ये वेट निकाल लीजिए। अब इन सब की कैलकुलेशन करोगे तो ये आएगा हमारा लगभग नाइनटीन पॉइंट नाइन नाइन यानी ट्वेंटी के आसपास आएगा, तो आंसर आ जाएगा हमारा ऑप्शन बी। क्लियर है। ओके, नेक्स्ट हमारे सामने क्वेश्चन नंबर जो फिफ्टी टू है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू देख लेते हैं। A L two O three is reduced by electrolysis at low potential and high current if इतना एम्पियर करंट है, pass through molten A L two for four six hour, ये हमारे पास में टाइम दे दिया है। What mass of aluminium is produce, assume hundred percent current efficiency हो रही है, मास ऑफ एल्यूमिनियम दे दिया गया है।
एल्यूमिनियम में चार्ज कितना होता है? ए एल प्लस थ्री होता है। एल्यूमिनियम में चार्ज कितना होता है? थ्री होता है। वापस वही जो सेम वाला क्वेश्चन वाला फॉर्मूला लगा लो और हमसे पूछ लो कि what is the mass of aluminium produce कितना होगा। तो वही वाला है वेट अपॉन में I into T into equivalent weight upon में nine six five zero zero. Clear है? आई हमें दे दिया फोर इंटू टेन की पावर फोर, टाइम हमें सिक्स आवर दिया तो सिक्स आवर को पहले सिक्सटी मिनट में कन्वर्ट करेंगे फिर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे। ये चीज़ क्लियर हो गई, ओके। और फिर हमें इक्विवेलेंट वेट देना है तो ये नाइन्टी सिक्स ट्वेंटी सेवन ग्राम तो इसका जो है वो एटॉमिक वेट है और इसमें चार्ज कितना होता है? थ्री होता है, तो ट्वेंटी सेवन बाई थ्री करेंगे तो ये आ गया नाइन। बस ये वैल्यू पुट कर लो तो ये फोर इंटू टेन की power four into six into sixty into sixty into nine upon में nine six five zero zero, ये सारी वैल्यू पुट करके कैलकुलेशन कर लो, आपका आंसर जो है वो आ जाएगा। ये कितना आएगा? ये आएगा एट इंटू टेन की पावर फोर, तो एट इंटू टेन की पावर फोर तो ये रहा eight point one into ten की पावर फोर ग्राम, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। क्लियर हो गया, ओके। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो फिफ्टी थ्री देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री है, 4.5 gram of aluminium atomic mass दे दिया, 27 is deposit at cathode, Al plus three है, solution by certain quantity of electric charge है, the volume of hydrogen gas produce at STP from H plus in the solution of same quantity of electric charge पूछा है। वेट अपॉन में इक्विवेलेंट वेट वाला फॉर्मूला लगा लो भैया, सेम आपका सामने जो है वो आंसर आ जाएगा। तो इसके लिए निकालना है तो सिंपल देखो, सबसे पहले नंबर ऑफ इक्विवेलेंट निकाल लेते हैं। नंबर ऑफ इक्विवेलेंट निकाल लेते हैं, किसके नंबर ऑफ इक्विवेलेंट निकालेंगे? जिसका पहले दिया हुआ उसके नंबर ऑफ इक्विवेलेंट निकालेंगे, एल्यूमिनियम के निकालेंगे। तो एल्यूमिनियम का नंबर ऑफ इक्विवेलेंट निकालना है तो क्या करना पड़ता है, वेट अपॉन में इक्विवेलेंट वेट। तो वेट कितना है 4.5, इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा 27, चार्ज 3 है तो 9 हो जाएगा। 4.9 अपॉन में 9, 4.5 अपॉन में 9 आ गया, तो ये नंबर ऑफ इक्विवेलेंट आ गया 0.5। नंबर ऑफ इक्विवेलेंट किसका आ गया, एल्यूमिनियम का। अब नंबर ऑफ इक्विवेलेंट निकाल लिया है, अब हमें वॉल्यूम चाहिए किसकी, हाइड्रोजन की। इसमें यही तो पूछा है, the volume of hydrogen produce पूछा है एच प्लस आयन की, तो वॉल्यूम ऑफ हाइड्रोजन चाहिए। नंबर ऑफ इक्विवेलेंट तो सेम रहेंगे इस दोनों के अंदर क्योंकि सेम इलेक्ट्रिसिटी पास हो रही है। देखिए लिखा है by the same quantity of electric charge, तो वही पूछा, तो नंबर ऑफ इक्विवेलेंट तो सेम रहेंगे, कितने, 0.5। अब हमें चाहिए equivalent volume, H plus ion है और the volume of hydrogen produce, hydrogen क्या है, गैस एच टू होती है, तो यहाँ पर क्या होगा, हमसे पूछा है लीटर में, किसमें पूछा है, लीटर में, तो यहाँ पे 0.5 इंटू 22.4 लीटर होता है और यहाँ पर इसको हमें इक्विवेलेंट चाहिए ना, इक्विवेलेंट वॉल्यूम, तो इसका चार्ज कितना होता है, 2 हो गया, क्यों, एच टू होता है ना हाइड्रोजन गैस, तो 2 हो गया। अब इसको कर लो भैया 1.2 बाई टू टू, तो यहाँ पर इसको टोटल 22.4 को 4 से डिवाइड कर लो तो ये आएगा 5.6, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। क्लियर हो गया, ओके। नेक्स्ट हमारे सामने क्वेश्चन नंबर जो 54 है, क्वेश्चन नंबर 54 देख लेते हैं।
In electrolysis of NaCl, when platinum electrode is taken, then H2 is liberated at cathode, while with Hg cathode it forms sodium amalgam. The reason for this, इन्होंने बोला कि जो NaCl को हम इलेक्ट्रोलाइज करवाते हैं, अगर हम प्लेटिनम इलेक्ट्रोड लेके तो वहाँ पे हाइड्रोजन गैस जो होती है वो लिबरेट होती है कैथोड पे। अगर उसकी जगह हम मरकरी ले लें, Hg ले लें, तो वहाँ पर जो वो सोडियम एमलगम बनता है। इसका रीजन क्या है? क्या यहाँ पर जो Hg है वो ज़्यादा इनर्ट है प्लेटिनम से, या फिर more voltage is required to reduce H plus at Hg than at platinum, या फिर sodium is dissolved in Hg while it does not dissolve in platinum, या फिर concentration of hydrogen is large when platinum electrode is taken. इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न ये है कि यहाँ पर अगर हमें Hg लेंगे तो वहाँ पे ज़्यादा वोल्टेज चाहिए, बट इन्होंने क्या बोला कि वो सेम ही हम जो है वो करंट रख रहे हैं, सेम ही चीज़ रख रहे हैं, तो उसकी वजह से अगर हमें यहाँ पे जो है अगर ये चीज़ बनानी है, H2 को जो है वो लिबरेट करवाना है, हाइड्रोजन गैस लगानी है, तो वहाँ पे मोर वोल्टेज की रिक्वायर पड़ेगी Hg पे देन प्लेटिनम की जगह। क्लियर हो गया? तो आंसर क्या बन जाएगा हमारा? ऑप्शन बी बन जाएगा। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो 55 देख लेते हैं भैया। 55 में हमारे सामने है 5 ampere current pass through a solution of zinc sulphate for 40 minutes, the amount of zinc deposited cathode. हो जाएगा नहीं होगा बता देता हूँ। W is equal to I into T into equivalent weight upon में 96500। I दे दिया है कितना 5 एम्पियर, टाइम दे दिया 40 मिनट्स, तो 40 इंटू कितना कर लोगे 60 सेकंड निकालने के लिए। इक्विवेलेंट वेट के लिए क्या करना पड़ेगा, जिंक में क्या था जेड एन प्लस टू होता है, दो चार्ज होते हैं, और इसका एटॉमिक वेट कितना होता है 65। 5 इंटू फोर्टी इंटू सिक्सटी, ये हो गया जेड और आई। अब सॉरी आई और टी इक्विवेलेंट कितने हो गया 65 अपॉन में 2, और यहाँ पे लास्ट में कितना आ गया 96500। तो वेट आ जाएगा, कितना आएगा 4 ग्राम के आसपास आएगा, हमारे पास में 4 ग्राम ये है 4065, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। कैलकुलेशन कर लेना, आंसर आपका निकल आएगा। नेक्स्ट हमारे सामने क्वेश्चन नंबर 56 है। क्वेश्चन नंबर 56 में क्या बोला गया, sodium is made by the electrolysis of a molten mixture of about 40% NaCl 60% Cl2 because, यहाँ पे बोला गया कि सोडियम जो होता है वो इलेक्ट्रोलाइसिस करने पे मोल्टन मिक्सचर के कब बनेगा, जब 40% NaCl लेंगे और 60% CaCl2 लेंगे। ऐसा क्यों होता है, हमें जो है वो CaCl2 ज़्यादा और 40% NaCl क्यों लेना पड़ रहा है, क्योंकि calcium can reduce NaCl to Na, calcium can displace Na from NaCl, या फिर CaCl2 helps in conductivity of electrolysis, या फिर this mixture has lower melting point than the NaCl। क्योंकि वहाँ पे हमें जो है वो इलेक्ट्रोलाइसिस पास करवा के सोडियम निकालना है, तो इस दोनों को मिक्सचर जब लेंगे तो उनका जो मेल्टिंग पॉइंट होगा वो NaCl से कम होगा, इसीलिए मिक्सचर ले रहे हैं, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। क्लियर है। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो 57 देख लेते हैं। When CuSO4 is electrolyzed using platinum electrode, इन्होंने बोला कि जब हम CuSO4 इलेक्ट्रोलाइज करवा रहे हैं प्लेटिनम इलेक्ट्रोड के लेके, तो वहां पर क्या होगा।
Copper is liberated at cathode, sulfur at anode. Copper is liberated at cathode, oxygen at anode. Sulfur is liberated at cathode, oxygen at anode, oxygen is liberated at cathode. ये सेम टाइप का जो है वो हमने क्वेश्चन किया था जब स्टार्टिंग में हमने क्वेश्चन किया था 45 क्वेश्चन, मैंने बताया था इसी टाइप का सेम क्वेश्चन आगे आएगा। एनसीईआरटी पेज नंबर 87 और 88 पे दिया हुआ है। अब क्या दिया हुआ है कि कॉपर जो होता है वो कैथोड पे लिबरेट होता है और वहां पे एनोड पे क्या रिलीज होती है, ऑक्सीजन रिलीज होती है। तो आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन बी आ जाएगा। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 58 देख लेते हैं। On electrolysis of dilute sulfuric acid using platinum electrode, the product obtained at the anode will be hydrogen, oxygen, hydrogen sulfide, sulfuric acid. Same question number 45 है। क्या लिबरेट होगा भैया, ऑक्सीजन लिबरेट होगी, तो आंसर क्या बन जाएगा, ऑप्शन बी बन जाएगा। नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है वो है फ्यूल सेल्स, और फ्यूल सेल्स से क्वेश्चन नंबर जो वो 59 पूछा गया है। A device that convert energy of combustion of fuel cells like hydrogen and methane directly into electrical energy is known as. वो गैल्वेनिक सेल होता है, उसको ऐसे डिजाइन किया जाता है कि यहाँ पर ये जो हाइड्रोजन वगैरह मीथेन वगैरह उनको रिलीज करके इलेक्ट्रिक सेल में कन्वर्ट कर पाए। उस सेल को क्या बोलते हैं, डेफिनेशन है ये कौन से सेल की, फ्यूल सेल की। एनसीईआरटी का पेज नंबर 90, एनसीईआरटी पेज नंबर 90 पे ये डेफिनेशन दी हुई है डायरेक्टली, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन 9 सी। नेक्स्ट हमारे सामने क्वेश्चन नंबर 60 है, the efficiency of a fuel cell is given by. तो एफिशिएंसी ऑफ फ्यूल सेल कैसे दी जाती है, ये दी जाती है डेल्टा जी अपॉन में डेल्टा एच, ये सॉरी एनर्जी अपॉन में एंथैल्पी, तो डेल्टा जी अपॉन में डेल्टा एच ये रहा, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी, याद रख लेना। क्लियर हो गया। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं कोरोजन के बारे में, बिल्कुल लास्ट टॉपिक है एनसीईआरटी के अंदर, पेज नंबर 91 पे कोरोजन। क्लियर है। ओके, नेक्स्ट हमारे पास में क्वेश्चन नंबर जो 61 है, Zinc can be coated on iron to produce galvanized iron, but the reverse is not possible. जो जिंक होता है उसको आयरन पे कोट करके हम गैल्वेनाइज्ड आयरन बना सकते हैं, पर इसका रिवर्स नहीं कर सकते, यानी जिंक पे हम आयरन को नहीं चढ़ा सकते। ऐसा क्यों है? Zinc is lighter than iron, या फिर zinc has lower melting point than iron, zinc has lower negative electrode potential than the iron, या फिर zinc has the higher negative electrode potential. Table दी हुई है, पता होना चाहिए। जिंक जो होती है वो हायर नेगेटिव इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होता है देन द आयरन, इस वजह से ये ऐसी चीज हो सकती है, यहाँ पर इसका रिवर्स नहीं हो सकता है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारे सामने क्वेश्चन नंबर 62 है। क्वेश्चन नंबर 62 में क्या बोला गया, the most convenient method to protect the bottom of ship made of iron. जो समुद्र के अंदर जो शिप होती है जो आयरन से बनती है उसके बॉटम को प्रोटेक्ट करने के लिए, क्योंकि वो बार बार वाटर में रहेगी तो कोरोजन ना लग जाए, उसके लिए हम क्या करते हैं, coated it with the red lead oxide, white tin plating, coating it with the Mg block, या फिर connecting it with the PB block.
तो हम क्या करेंगे? तो यहाँ पर देखिए, वहाँ पे अगर आप देखोगे ज़्यादातर वहाँ पे व्हाइट कलर से दिखाई देता है, एक्चुअल में वहाँ पे क्या होता है, व्हाइट टिन प्लेटिंग कर दी जाती है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारे सामने क्वेश्चन नंबर जो 63 है, क्वेश्चन नंबर 63 में क्या बोला गया, to protect iron against corrosion the most durable metal plating on it कौन सी हो सकती है, कॉपर प्लेटिंग, जिंक प्लेटिंग, निकल या फिर टिन। देख लो जिसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या होगा, हाई या कम। यहाँ पर किसका होगा, क्या होगा, जिंक प्लेटिंग कर लेंगे तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जो हाई होगा उसका। क्लियर हो गया, तो यहाँ पर जो है आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ओके, अब हम चलते हैं neet 2021 एंड 2022 के क्वेश्चन की तरफ। ओके, तो हमारे सामने अब है neet 2021 का क्वेश्चन। 2021 में इस चैप्टर से दो क्वेश्चन आए हैं। पहला क्वेश्चन है the molar conductivance of NaCl, HCl और CH3CONa का दिया हुआ है इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे ये ये सब कुछ है। The molar conductance of CH3COH and infinite dilution choose the. देख लो इसी टाइप का सेम हमने क्वेश्चन नंबर 37 करवाया था। अब आपके सामने है, हमने यहाँ पे क्या बनाना है, CH3COH बनाना है। तो इसके अंदर जो CH3ON है इसके अंदर HCl को ऐड कर देंगे और NaCl को रिमूव कर देंगे। तो यहाँ पर यही तो हमें करना है। ये कैसे बनेगा, CH3COONa है, इसके अंदर HCl को ऐड कर दो और NaCl को माइनस कर दो। अब यहाँ पर देखो जो हमारे सामने CH3O है वो कितना है, 91 है, प्लस में कितना है 426 कर दो, माइनस 126 कर दो, तो ये अप्रोक्सीमेटली 391 के अप्रोक्सीमेटली आ रहा है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन थर्ड। क्लियर हो गया, सेम क्वेश्चन था, इस टाइप का पहले भी आ चुका था, आगे भी आ गया तो हमने कर दिया। ओके भैया, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो है वो 2 देख लेते हैं। neet 2021 का ही सेकंड क्वेश्चन है। The molar conductivity of 0.01 acetic acid is 20. What is the dissociation constant of acidic? Choose the correct option. ये सब कुछ हमें दिया हुआ है मोलर कंडक्टिविटी। तो देखिए हमसे क्या पूछा है, what is the dissociation constant पूछा है। K is equal to क्या होता है, सी अल्फा स्क्वायर। इसी टाइप का हमने क्वेश्चन किया था क्वेश्चन नंबर 40। बट अब यहाँ पर देखिए हमें यहाँ पर सी तो दे दिया है कितना, 0.007, बट अल्फा डायरेक्टली दिया है नहीं दिया है। अल्फा में हमें इस कंसंट्रेशन पे तो दे दिया है, बट इनफाइनाइट को निकालने के लिए इन दोनों को ऐड करना पड़ेगा। एसिटिक एसिड क्या होता है, यही तो होता है CH3COH, तो इन दोनों को ऐड कर लेंगे। 350 प्लस 50 कितना हो गया, 400। तो अल्फा को निकालने के लिए कितना हो गया, 20 अपॉन में 400 कर लेते हैं पहले तो, तो ये 1/2 हो गया, तो 1/200 हो गया, हाँ या ना, क्लियर हो गया। ओके, अब यहाँ पर हाँ सॉरी इसको भी ये कट कर लेंगे, तो ये 1/20 हो गया, सॉरी हाँ, तो ये 1/20 हो गया। तो ये हमारा आ गया अल्फा। सी हमारा कितना है, 0.007 और अल्फा कितना है 1/20 अपॉन में 1/20 इंटू 1/20। ये कैलकुलेशन कर लेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। इसको जब कैलकुलेशन करेंगे तो ये हमारे सामने जो निकल कर आएगा वो आएगा 1.7 इंटू टेन की पावर माइनस फाइव। क्लियर हो गया। ncert का पेज नंबर 83 एंड 84 पे है। इससे पहले वाला जो क्वेश्चन था वो भी हमारा ncert के पेज नंबर 83 पे था। ओके, अब हम चलते हैं 2022 के क्वेश्चंस की तरफ। किसके क्वेश्चंस की तरफ, 2022 के क्वेश्चंस की तरफ। तो यहाँ पर देखते हैं At 298 kelvin standard electrode potential दिया हुआ है, कॉपर का, जिंक का, आयरन का और यहाँ पर सिल्वर का। कितना दिया हुआ है, 0.34 माइनस ये ये सब कुछ दिया हुआ है। On the basis of standard electrode potential predict which of the following reaction can not occur. तो यहाँ पे बताना है कि इसके अकॉर्डिंग कौन सी रिएक्शन नहीं हो सकती है। ncert के पेज नंबर 68 एंड 71 पे ये सब कुछ दिया हुआ है कि कौन सी रिएक्शन हो सकती है, कैसे हो सकती है, क्या कुछ हो सकती है। मैं आपको सिंपल बता देता हूँ, जितनी ज़्यादा हायर वैल्यू होगी वो वहां पर किस में रहेगा, कैथोड होगा। अगर बहुत ज़्यादा हायर वैल्यू है तो वो क्या होगा, कैथोड होगा। तो पहले वाले ये देखते हैं C U S O four and Z N है, तो यहाँ पर देखिए C U S O four, ये वाला सी यू है और यहाँ पर क्या है, सेकंड क्या है हमारे सामने, जेड है, एन है। तो यहाँ पर देखिए जेड एन, इसमें हायर वैल्यू किसकी होगी, कॉपर की होगी। तो ये क्या हो गया, कैथोड हो गया, ये एनोड हो गया, इसके अंदर रिएक्शन हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है, तो हमारा ये बिल्कुल सही होता है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए C U S O four F E, यहाँ पे एफ ई थ्री एंड है, तो यहाँ पे सी यू है, सी यू की वैल्यू कितनी है 0.34, एफ ई की है माइनस, ये माइनस, तो हायर वैल्यू कॉपर की है, कॉपर क्या हो सकता है यहाँ पर कैथोड हो सकता है, यहाँ पर ये एनोड होगा, यहाँ पर क्या होगा रिडक्शन होगा और यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये चीज़ क्लियर हो गया। नेक्स्ट हम बात करते हैं F E S O four and zinc में, तो एफ ई की वैल्यू क्या दी हुई है, देखिए एफ ई की वैल्यू दी हुई है हमारे सामने माइनस में 3.4, जिंक की है माइनस सेवन पॉइंट सिक्स। तो अब भी यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, कैथोड हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, एनोड हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारे सामने जो है एल ओ ए एन, तो यहाँ पर जो है वो एनोड पे क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है, तो यहाँ पे ऑक्सीडेशन हो जाएगा, यहाँ पे जिंक का ऑक्सीडेशन हो रहा है, यहाँ पे आयरन का ऑक्सीडेशन हो रहा है, यहाँ पे जिंक का ऑक्सीडेशन हो रहा है, तो ये भी बिल्कुल सही है। Next C U S O four A G S O four, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर सी यू की कितनी है, सी यू की यहाँ पे है 0.34, जबकि ए जी की कितनी है 0.8। तो यहाँ पर ये कैथोड होगा, ये एनोड होगा, और कैथोड पे क्या होगा, कैथोड पे रिडक्शन होना चाहिए, बट इन्होंने क्या कर दिया, ऑक्सीडेशन कर दिया। क्या ऐसा चीज पॉसिबल है, नहीं पॉसिबल है। तो यहाँ पर जो ये गलत दिया है ये पॉसिबल नहीं हो सकता, तो आंसर आ जाएगा option fourth, which of the can not be occur, तो ये फोर्थ वाला नहीं हो सकता, तो आंसर यहाँ पे आ जाएगा। ncert के पेज नंबर 68 एंड 71 पे सारा रिएक्शन दिया, वही सब कुछ हमने बताया है। क्लियर हो गया, ओके। नेक्स्ट चलते हैं भैया क्वेश्चन में। नेक्स्ट हमने बोला given below the half cell reaction, ये हमारे सामने हाफ सेल रिएक्शन दी है, will the permanent ion M N O four liberate O two from the water in the presence of. M N O four कब रिलीज करेगा, तो देखिए यहाँ पर M N O four minus plus H two O, तो इसको क्या लिबरेट करवाना है, ऑक्सीजन लिबरेट करवाना है। 2022 का सेकंड क्वेश्चन है ये, क्या लिबरेट करवाना है, इसको ऑक्सीजन लिबरेट करवाना है। अब यहाँ पर इन्होंने पूछा है कि ये हो पाएगी या नहीं हो पाएगी। सबसे पहले देखिए, अगर ये स्पॉन्टेनियस प्रोसेस निकल कर आया तो रिएक्शन बहुत आसानी से अपने आप हो जाएगी। अब स्पॉन्टेनियस के लिए क्या होता है, देखो delta G is equal to minus N F E naught. Spontaneous के लिए डेल्टा जी क्या चाहिए, नेगेटिव चाहिए, तब हमारी रिएक्शन क्या हो जाएगी, स्पॉन्टेनियस हो जाएगी। तो ये नेगेटिव साइन तो है ही। अब यहाँ पे एन एफ का रोल ज़्यादा नहीं है, ई नोट, क्योंकि यहाँ पे ई नोट ई नोट बार बार दिया, तो ई नोट हमें इसको नेगेटिव रखने के लिए इसको क्या चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए। तो अगर हमारा ई नोट यहाँ पे पॉजिटिव आ गया तो हमारी रिएक्शन स्पॉन्टेनियस हो जाएगी, ऑक्सीजन भी रिलीज हो जाएगी। ये चीज़ क्लियर होगी, ओके। अब यहाँ पर टोटल हमें क्या निकालना पड़ेगा, सेल का जो है वो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए इलेक्ट्रोड पोटेंशियल निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, E is equal to E cathode minus E anode. ये चीज़ क्लियर है, हाँ या ना? अब देखिए यहाँ पर हमें कैथोड और एनोड निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम देखिए हमें यहाँ पर दिया हुआ है M N plus two convert हो रहा है एम एन ओ फोर को, बट हमें यहाँ पर एम एन ओ को नहीं करना है, हम M N O four minus plus H two O को ऐड करके हम क्या बना रहे हैं, यहाँ पर क्या बना रहे हैं हम, यहाँ पर ऑक्सीजन को रिलीज करवा रहे हैं। तो यहाँ पर ये जो हमें दिया है इसको हम रिवर्स करेंगे। यहाँ पर ये दिया क्या हुआ है स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, इसको हम स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल में कन्वर्ट करेंगे। तो ये जो माइनस वाला इसको कर लेते हैं वन पॉइंट फाइव जीरो, तो ये अब किस पे हो जाएगा, कैथोड पे हो जाएगा। माइनस एनोड करना ही हमें, तो यहाँ पर ये जो आ जाएगा माइनस, इसको क्या कर लेंगे माइनस, तो वन पॉइंट टू टू थ्री। तो हमारा इलेक्ट्रोड जो है वो सेल का निकल कर आ जाएगा, ई नोट सेल निकल कर आ जाएगा। ई नोट सेल अभी कितना आएगा यहाँ पर, इसमें से इसको जब माइनस करेंगे तो ये आएगा हमारा कितना zero point two eight seven, two eight seven आएगा। तो हमारा कितना है, ये प्लस में आया या माइनस में आया? जो ई सेल आया है वो हमारा प्लस में आया है, क्योंकि हम वन पॉइंट फाइव में से माइनस वन पॉइंट टू कर रहे हैं तो ये हमारा प्लस में निकल कर आ रहा है। तो प्लस में निकल कर आ रहा है जीरो पॉइंट एट सेवन वाला। तो अगर ये प्लस में आ रहा है तो डेल्टा जी क्या हो गया, स्पॉन्टेनियस हो गया नहीं हो गया, क्योंकि डेल्टा जी नेगेटिव हो गया, क्योंकि ई सेल हमारा प्लस में आ गया, तो ऑक्सीजन रिलीज हो जाएगी या नहीं हो जाएगी, हो जाएगी। तो यस हो जाएगी, क्योंकि ई सेल जो आ रहा है वो हमारा किस में आ रहा है, पॉजिटिव के अंदर आ रहा है। तो आंसर आ जाएगा option first. Okay, last question देख लेते हैं, ये हमारा किसका है, ट्वेंटी ट्वेंटी टू का क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है। Find the EMF of the cell in which of the following reaction take place. ये सब कुछ हमें दिया हुआ है। ओके भैया, तो यहाँ पर देखिए निकल तो हमारे पास में केवल वन है और यहाँ पर एजी जो कितने हैं वो टू है, इनकी मोलरिटी इतना इतना दिया हुआ है, ये I naught is equal to R T और ये सब कुछ दिया हुआ है। तो इस टाइप का हम जब करते हैं तो यहाँ पर ई नोट जो सेल है वो टेन पॉइंट फाइव दिया हुआ है। हमें ई सेल पूछा है, E M F of the cell पूछा है ना, मतलब ई पूछा है। तो देखिए ई सेल का एक फॉर्मूला हमें पता होना चाहिए, ई नोट माइनस में ये वाला two point three zero three R T into F N F होगा ये, ओके एन एफ, और यहाँ पर क्या हो जाएगा लोग प्रोडक्ट अपन में लेते हैं तो निकल और यहाँ पर एजी, एजी क्या है टू है तो इसका पावर में टू चला जाएगा, इनकी कंसंट्रेशन, ये फॉर्मूला लगेगा। हाँ जी, तो यहाँ पर क्या करते हैं देखिए डायरेक्टली यहाँ पर हम करेंगे टेन पॉइंट फाइव जो ई नोट सेल है माइनस में आर टी वाला सब कुछ हमें दे दिया जीरो पॉइंट फाइव माइनस में zero point zero five nine, N कितना है हमारा टू है, देखो यहाँ पे निकल में टोटल चार्ज टू ही आ रहा है तो ये टू आ गया। लोग अब यहाँ पे निकल की कितनी कंसंट्रेशन दी है, ये दिए हुए हैं टेन की पावर माइनस थ्री और ये कितना आ जाएगा टेन की पावर माइनस थ्री का होल ट्वाइस, क्यों एजी की हमारे पास में ट्वाइस है। अब इसको सोल्व कर लीजिए, इसको सोल्व करोगे तो ये हमारे पास में लगभग टेन पॉइंट फोर के आसपास आना चाहिए।
पर क्या कुछ ऐसा है 10.4 के आसपास वाला कोई ऑप्शन है? नहीं। एक 1.03, एक 1.3 है और एक यहाँ पे 0.96 है और एक है नन। तो हमारे पास में नन वाला आंसर आ जाएगा। क्यों? क्योंकि हमारा आंसर आना चाहिए 10.4, बट इन तीनों में से कुछ भी नहीं है तो आंसर आ जाएगा नन। क्लियर है? अगर ये 1.05 होता ना तो हमारा ये आंसर आता थर्ड। अगर ये ई नोट यहाँ पर इतना दे देते ना 1.05 तो यहाँ पर हमारा आंसर थर्ड आता था, बट यहाँ पर अभी हमारे पास में जो है वो आंसर आएगा फोर्थ, क्योंकि हमारा आंसर जो निकल कर रहा है वो 10.4 के अप्रोक्सीमेटली निकल रहा है, तो आंसर आ जाएगा कितना, ऑप्शन फोर। तो ये सब कुछ था इस चैप्टर के लिए। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलती है जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।